व्लॉग इंडिया की एक और नहीं वीडियो में आप से भाई लोका स्वागत है तो आज की जो वीडियो है ना गाई वह काफी स्पेशल होने वाली है क्योंकि आज हम लोग बात करेंगे 2024 की लेटेस्ट रॉयल इंफिल्ड क्लासिक 350 का यह टॉप अफ दा मॉडल यह जो अची में आपको इसकी क्या प्राइसिंग देखने को मिल जाती है माईलेज टॉप इसमें हर एक डीटेल के बारे हम बात करेंगे इस वीडियो में तो वीडियो का एंट तक देना आज आज आपको सारे डीटेल्स यहां पर मिल जाने वाले तो लुक्स आप एब चेक अब एब देखने को मिलते थे निकिन आपको अब एब अब आपको LED पायलेट लाइप देखने को मिल जाने वाले जो इसके काफी अजी लग रही है और इसकी 요 half Schmidt मिलती है फिर से गरीला आती है उसमें जो हलो support मिलती है नूँ है आपको से आप वही सेम हीडलाइट आप हम पर देखने को मिल जाने वाले जिस में बहुत अच्छे मिलने वाली ओड़ाव्द साती घाज यहां पर आपको led में ईक के blinkr即 mourn quand चाएंगे जो काफी premium लगते हैं एक बर आपको on करके दिखा देता हूं तो यह आप चेक आउट करो खुछ इस तरह कि आपको यहाँ पर इसकी LED में इसके blinkers देखने को में जाएंगे और जो surrounding है वो आपको fully chrome में देखने को मिलने वाले इसे बंद कर जाता है नो तो इसकी battery चली जाएग इसके suspension से साथ ही यहाँ पर ही आपको body color के इसकी suspension की जो casing है नो यहाँ पर देखने को मिलने वाली जो काफी premium लगती है अब बात कर ले इसके mudguard के यहाँ पर गाइस आपको जो color combination मिलती है नो आपको एकड़ नेक्स लेवल देखने को मिलने वाली है ग्रीन और रोस देखने को मिल जाने वाले बहुत मस्त लगती है फुली chrome के आपको पुरी finishing देखने को मिलने वाली है अब टायर प्रफाइल के बात कले तो 100 बाइन्टी निच के आपको massive इसके front tire देखने को मिल जाने है जो काफी मस्त है और यह जो tire आपको C8 के देखने को मिलने वाले मस थेखतर नाक वाली आपको बरेकिंग मिलने वाली है साथ यह आपको private देखने मिल जाता उस तरव भी आपको reflect देखने को मिलने वाला चलते थोड़ी पीचे की तरप और यहां पर आपे इसके visible frame देखने हो मिल जाते है यहां पर आपको double down tube spine frame देखने को मिलने वाला single horn य यहां पर जो इंजन मिलती वह भी आपको फुली क्रोम में देखने मिल जाती है थोड़ी से यहां पर आपको बीच कलर पेच कलर के आपको फिनिशिंग देखने मिल जाती है बीच में आपको ब्लैक देखने को मिलने वाला तो सारी चीज़ आपको मिल जाती है और उपर की देखने को मिल जाएगी और बड़ी से आपके यहां पर लोगों देखने को मिल जाएगी और बड़ी से आपके यहां पर लोगों देखने को मिल जाएगी और एक बड़ी से आपके यहां पर लोगों देखने को मिल जाने वाले जो काफी अच्छी लग रही है क्या पर सिटी क होगे तो यहां पर यह जो पार्ट है ना गाइस यह भी आपको मेटल में देखने हो में जाता है ग्रीन किलर के आपको यहां पर फिनिशिंग देखने वाली बहुत अच्छी लगती है और यह चेक आट करो गाइस जो इसका बैटरी बॉक्स है इतना मस्त लग रहा ना फुली इसके रहर सस्पेंशन की तो यहां पर आपको ट्विन शॉक अब्जोबर देखने को मिल जाते है जिसमें आपको सिक्स स्टेप की पिरी लोड एजस्मेंट भी देखने को मिलने वाली है जो काफी अच्छी कमफर्ट आपको प्रोवाइट कर देती है और आप अपने यहां पर टाय प्रोफारल देखने को मिल जाएगी ब्रेक्स के बात कर लेत थो 270 में उपको एपे डिकby की आपको ब्रेक्स का लिपर मिल जाएंगे इस बााइक सैफ्टी वाइज काफी अच्छा वह फीचर होने वाली है साथ ही इसके अप मढगार भी चेकाट कर लो गाइ है जो आपको je לAmerica ने ने को बलिक करते है वhou आपको यहां पर एलीडी बाओं में देखने को भूले जाने वाल आपन के लित की जो काफे मस्त यहां पर आपको performance निकाल के देती है बहुत अच्छी refinement हो गए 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 जब से यहां पर J-Series के इंजन आने लगी है ना Royal Infilt की bikes में तो जो refinement है जो reliability है वो काफे improve हो गई है डीटेल लो हम लोग बात कर ले तो यहां पर आपको 349 CC की single cylinder 4 stroke 2 valve air cooled BA6 phase 2 E20 compliant आपको यहां पर engine देखने को मिल जाएगी जो यह power निकाल के देने वाली है बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है 20.12 BHP की power यहां पर आपको देखने को मिल जाने वाली और आपको मिलेगी 6700 RPM में साधी टॉर्क की बात करें तो 27 Nm के आपको आपको आपक आपको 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 आपक तुक आपको मेल ये सबसाओ के घूशक है इस नहीं पार के लिए तेन दान जर क धूने हो अब को सबसommes आप कर सके अफिर ने क अग्या इसे ढाने रहे हैं भी सत्ती है में लगी सब्सक्राइट को सबसा है वह काफी अच्छी देखने को मिल जाती है अब इसकी पैडिंग की ठीकनेस चेक आउट करो देखरो कितनी साथ आपको थीकनेस देखने हो जा रही है तो आप इसी से अंदाजा लगा लगा लो गाइस कि आपको जो कमफर्ड हो किस लेवल के आपको मिलने वाल है बहुत और स्पेस भी आपको बहुत अच्छा देखने में हो जाता है राइडर के लिए जब आप इसमें बैठा हो कना गाइस आपको राइडिंग पोस्ट्रे मिलीगन वो काफी मस देखने को मिलने वाली है और आप बात कर लेते हैं इसके हैंडल बार और इसके मैं यहां पर प्रकॉब यहां पर आपको टायципLames और और आपको टायीपको चार्जिंग सौकट्ष मिल जाता है हम फूर प्रमेंश दिह देखने को मिल जाती है इंस्ट्रुमेंट आपको टॉंगल करने लिए यहां पर आईकी बटन देशने एक और यहांप अन्गत्न गो आप पास करने की स्विछ देखने को मिल जाने वाली एडिक है उसके नीचे आपको टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाता है यानि स्विच मिल जाती है और उसके नीचे आपको हॉन देखने को मिलने वाला है अब सिंगल हॉन आती है गाइफ सुनना तो बनता है काफी अच् के मिल जाते है तो फींस देखने को मिल जाता है जैप रेक लीवर है यो भी आपको ऐलुमिनियम फिनिश वीद एड़स्टिबिलिटी HOW है पर देखने को मिल जाती है तो थे é钱 बर अपके लिए को सटूर यह अपर कर देखनेमा बाद कर देता है तो होपर में आपको यहाँ पे Amperegaat, देखने को मिल जाता है तो वर्निएप आपको यहाँ पे मिलने वाल यह चुटी से डिस्पलेय वायब हची यही वाइड ब्लैक के साथ यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है जिसमें आपको While Gage, Trip Eesp देखने को मिल जाता है जिसमें कितनी किलोमेटर चली वह यहां पर शो कर दे रही है और आपको इको और गेर पोजिशन इंडिकेटर आपको यहां पर देखने को मिल जाने वाला यह ना गाइस बहुत जरूरी फीचर हो जाता है जब भी राइड करते हैं तुसमें हमें याद नहीं रहता है कि हम लो को मिली रहा है जिसमें आपको Bluetooth connectivity करके आप call SMS alert जितने भी notification से सब आपको मिल जाते हैं साधी साथ आपको turn by turn navigation का support भी यहां पर देखने को मिल जाने वाला है तो फीचर काफी मस्त आपको यहां पर देखने को मिल जाने वाला है जो काफी अच्छी बात हो जाती है तो आप ब बाइक के हिसाब से आपको माइलेज मेल भी वह काफी decent यहां पर देखने को मिलने वाली है और top speed की बात कर लें तो 120 केंपेस से लेके 130 केंपेस तक यह चली जाती है और डिपेंड भी करती है अगर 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 असे पुछ करोगे तो थोड़ी से क्रॉस भी कर जाएगी तो ऐसा तो मैं बोलूगा कि जादा पुछ मत करना 120-130 तक यह से लेके जाना उस चीज में आपको जो आपक क्लासिक 350 की टॉप मोडल इसकी जो आपको एक्शोर रहांची में देखने को मिल जाएगी तुलाइक फिचर लोड़ेड यहां पर आपको देखने को मिल जाने वाला जो बहुत अच्छा लग रहा है और यह जो बाइक इतनी आपको प्रीमियम लग रही है अना अभी इतनी आपको फिचर लोड़ेड यहां पर आपको देखने को मिल जाने वाला है जो मस्त बात हो जा रही है बहुत अच्छा लग रहा है और हाँ यहां आपको फ्रेंट और जो रियर में आपको जो टायर मिलते हैं आपको ट्यूबलेस टायर नहीं देखने को मिलने वाले है तो य ये बाइक आपको खणना मोटरस में देखने को मिल जाने वाला है, शूरूम की सारी कॉंटे डीटेल्स अभी आपके स्क्रीन पे आ रही होगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स ही में डाल दूँगा, तो वहाँ पर भी आप जाके चेक आउट कर सकते हो, ये बाइक अच्छी लगी हो, तो लाइक जरू कर देना, अपने दोस्तों पे शेर भी कर देना और सब्सक्राइब तो जरू करके जाना, मेरे जितने भी नए भाइए ये विदियो देख रहो ना जितने खेंद जा बाइक नियाए जबार। सब मिलते हैं गाइस किसी और वीडियो में किसी और बाइक के साथ कार के साथ या फिर स्कूटर के साथ तब तक के लिए जै हिंद जै भारत लव यौल गाइस